तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग, welcome back to another new video. तो भाई लोग, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे गेम में अपडेट 6 मार्च को आया था और इस वाले अपडेट में हमको नई थार देखने को मिलती है, नई बोट देखने को मिलती है, नए डायनासोर देखने को मिलता है और भी बहुत सारी चीजें हमको नई नई देखने को मिलती है। लेकिन दिल है कि मानते नहीं, हमें तो और भी अपडेट चाहिए। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ हमारे आने वाले अपडेट में क्या क्या आएगा और वो अपडेट कब तक आएगा। तो ये सारी चीजें आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ और साथ में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि हमारे इस गेम में क्या क्या आना चाहिए। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले यार आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दो।
चलो भाई।
तो इस अपडेट में हम लोग देखने वाले हैं nissan GTR car और ये कार देखने में कुछ इस तरीके की रहेगी जैसे कि आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रही है। चलो मैं आप लोगों को इसके दो तीन फोटोज और दिखा देता हूँ। And guys, Nissan GTR car के साथ में हमको एक बाइक भी देखने को मिलेगी जो कि है Z X ten R bike. And ये बाइक कुछ इस तरीके की रहेगी जैसे कि आप लोगों के आपकी स्क्रीन पर दिख रही है। लेकिन इस बाइक के साथ में अभी कुछ एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं, जैसे कि यार ओल्ड वाली को रिमूव करना है या नहीं करना है। इसमें मैं अपनी राय देता हूँ भाई, मुझे तो ओल्ड वाली ज्यादा अच्छी लग रही है न्यू वाली से, तो मेरे हिसाब से तो भाई दोनों को एड कर देना चाहिए। चलो मैं आप लोगों को इस बाइक का एक और फोटो दिखा देता हूँ। तो ये रहा इस बाइक का दूसरा फोटो और सच बता भाई, मुझे तो कहीं से भी ये अच्छी नहीं लग रही है, मेरे को तो ओल्ड वाली ज्यादा अच्छी लग रही है। तो nissan GTR car और Z X ten R bike ये दोनों तो इस अपडेट में आना कंफर्म ही है। लेकिन साथ में ही कुछ ऐसी न्यूज आई है कि हमारे गेम के अंदर रॉकी भाई की बाइक आ सकती है या फिर पुलिस की बाइक, इन दोनों में से कोई एक बाइक इस वाले अपडेट में ऐड होने वाली है। और साथ में गाइस या तो हमको एक ऑटो देखने को मिलेगा या फिर एक ट्रैक्टर देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से तो भाई जेड एक्स टेन are को कैंसिल करके ऑटो और ट्रैक्टर इन दोनों को ऐड कर देना चाहिए। एंड हाँ गाइस, एक और चीज बच रही है, हमारे गेम में उड़ने वाला डायनासोर भी आ सकता है। तो अभी आप लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये अपडेट आएगा कब। तो देखो भाई, हर बार की तरह हमारा अपडेट या तो महीने के आखिरी में आता है या फिर महीने के स्टार्टिंग में आता है। तो मेरे हिसाब से भाई इतनी सारी अगर चीजें ऐड हो रही है तो इसमें थोड़ा टाइम लग जाएगा। तो हो सकता है कि यार अगले महीने की दस तारीख या पांच तारीख के बीच में अपडेट आ सकता है। तो अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि मेरे हिसाब से इस गेम में क्या क्या ऐड होना चाहिए। हमारे गेम का नाम है Indian Bikes Driving 3d। नाम से ही पता लग रहा है कि ये एक इंडियन गेम है, लेकिन इसका जो कैरेक्टर है वो किसी और ही देश का है। तो सबसे पहले तो यार इसका कैरेक्टर को चेंज करना चाहिए और इंडियन वाला एक कैरेक्टर रखना चाहिए। एंड गाइस ये गेम ना अभी बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो चुका है बहुत सारे देशों में और बहुत सारे लोग इसको खेलते हैं, जिसमें लड़कियां भी खेलती हैं। तो मेरे हिसाब से तो भाई इस गेम के अंदर एक लड़की का कैरेक्टर भी होना चाहिए। उससे फायदा ये हुआ कि इसमें लड़कियां भी अपना कंटेंट बना सकती हैं, यूट्यूब पर एक करियर बना सकती हैं। और इससे दूसरा फायदा ये हुआ कि यार इस गेम की पॉपुलैरिटी और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। ये सब के बाद में हमको एक एनपीसी का ऑप्शन मिला जो कि हमारे साथ में बातचीत करे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोगों ने जीटीए सैन एंड्रियास खेला होगा तो उसमें भी एनपीसी इधर ही उधर भागते रहते हैं, लेकिन जब उन लोगों के पास में हम लोग जाते हैं तो भाई वो हम लोगों से बातचीत करना स्टार्ट कर देते हैं। अगर ऐसा कुछ आ जाए तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। इसके बाद में गाइस बात आती है साउंड की। हर अपडेट में हमको एक ना एक नई गाड़ी देखने को मिलती है अच्छी गाड़ी देखने को मिलती है, लेकिन उसका पूरा मजा बिगाड़ देती है उसकी साउंड। जैसे रिसेंट में ही हमको अभी सुपरा कार देखने को मिली थी और आप लोगों को पता भाई सुपरा का साउंड कितना खतरनाक है, लेकिन डेवलपर ने हमको एक ही साउंड के साथ में पचास कार दे दी। तो भाई ये सारी चीजें ना बहुत बेकार लगती है यार, क्योंकि यार गाड़ी चलाने का मजा उसके साउंड के साथ में ही आता है। अगर आप भाई सुपरा चला रहे हो और आपको साउंड अल्टो का मिले तो आपको बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा गाड़ी चलाने का। तो मेरे हिसाब से तो भाई हर गाड़ी का साउंड अलग अलग उनकी क्वालिटी के हिसाब से रख देना चाहिए। इन सब के बाद में गाइस हमें बहुत सारी सुपर कार मिलती जो कि भाई 300-200 की स्पीड भागती है, लेकिन हमको कैसे पता चलेगा कि यार वो कितनी स्पीड में भाग रही है। तो इसका पता लगाने के लिए हमें अपने गेम के अंदर स्पीडोमीटर का एक फीचर मिलना चाहिए, जिससे कि पता चल जाए कि गाड़ी कितनी स्पीड में भाग रही है। इसके बाद में गाइस हमको कैरेक्टर के अंदर भी कुछ मॉडिफिकेशन चाहिए, जैसे कि यार हमारा कैरेक्टर बैठ सके, सो सके। अगर हम किसी चीज के पास में जैसे कि टेबल के पास में जाए तो वो टेबल पर कुछ एनिमेशन दे, ऐसा कुछ होना चाहिए। वैसे गाइस मैं बहुत सारी चीजें और भी बता सकता हूँ जो कि हमारे गेम में ऐड होना चाहिए, लेकिन उससे नुकसान ये रहेगा कि यार हमारे गेम का साइज बहुत ही ज्यादा बड़ा हो जाएगा। उसके बाद में हमारे गेम में ग्लिचेस ज्यादा आने लग जाएंगे, बग्स ज्यादा आने लग जाएंगे। अगर ऐसा हुआ तो इस गेम को खेलने वाले काफी लोग कम हो जाएंगे। बट यार ये सब चीजें तो थोड़ी सी बेसिक्स ही यार, तो रोहित भाई को इन सब चीजों पर भी फोकस करना चाहिए। आप लोगों की क्या राय है इन सब चीजों पर, आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो बस यार आज की मजदूरी यहीं पर ही खत्म करते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगे तो आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और साथ में गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर दो, क्योंकि अगर आप लोग ऑल पर सेट नहीं करोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि मेरी नेक्स्ट वीडियो कब आ गई है। तो बस गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all.